दोस्तों, यदि आप Tally प्राइम सॉफ्टवेयर में बेहद आसानी के साथ कार्य करना सीखना चाहते हैं, GST से रिलेटेड जानकारी लेना चाहते हैं, तो इस संबंध में मेरे चैनल पर जो वीडियो अपलोड है उनको देखकर जानकारी ले सकते हैं, ज्ञान अर्जन कर सकते हैं, सीख सकते हैं। इसके अलावा चैनल पर आगे अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दें। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि आज का हमारा टॉपिक क्या है। दोस्तों, ये तो आप सभी को पता होगा कि GST पोर्टल पर QRMP स्कीम आ चुकी है और इसमें हुआ ये है कि जो भी रेगुलर रजिस्टर्ड जिनका टर्नओवर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में 5 करोड़ रुपए तक रहा था, उनको फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के लास्ट क्वार्टर जनवरी टू मार्च 2021 के लिए बाय डिफॉल्ट माइग्रेट कर दिया गया था, या तो उनको मंथली रिटर्न में रख दिया गया था या फिर क्वार्टरली रिटर्न में रख दिया गया था। और हमारे पास ये ऑप्शन था चूज करने का कि बाय डिफॉल्ट हमको जिसमें भी रख दिया गया है हम उसको चेंज कर सकते हैं, यानी मंथली रिटर्न में रख दिया गया था और हम क्वार्टरली रिटर्न में जाना चाहते थे तो हम क्वार्टरली रिटर्न में भी जा सकते थे, है ना। और क्वार्टरली रिटर्न में रख दिया था और हम मंथली रिटर्न में जाना चाहते थे तो हम ये भी कर सकते थे। और इसकी लास्ट डेट थी 31 जनवरी 2021 और हमने ये सेटिंग भी कर ली। अब यहाँ पर एक सवाल आ रहा है कि हमने जो सेटिंग जनवरी टू मार्च 2021 के क्वार्टर के लिए की, तो क्या आगा, आगे जो फाइनेंशियल ईयर आएगा 2021-22 उसके लिए फिर से हमको सेटिंग करनी होगी, हर क्वार्टर में जाकर के हमको यह सेटिंग करनी होगी? तो दोस्तों, इस सवाल का जवाब हम इस वीडियो में जानेंगे। इसके अलावा दूसरा सवाल ये है कि मान लीजिए फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के फर्स्ट क्वार्टर में जाकर हमने मंथली रिटर्न सेलेक्ट कर ली, तो फिर क्या पूरे फाइनेंशियल ईयर में हमको मंथली रिटर्न ही फाइल करनी होगी? और यदि हमने क्वार्टरली रिटर्न सेलेक्ट कर ली 2021-22 के फर्स्ट क्वार्टर अप्रैल टू जून के लिए, तो क्या पूरे फाइनेंशियल ईयर में हमको क्वार्टरली रिटर्न ही फाइल करनी होगी या फिर हम उसको भी चेंज कर सकते हैं? तो इस सवाल का जवाब भी हम इस वीडियो में जानेंगे। इसके लिए हम चलते हैं सीधे GST पोर्टल पर। आपको यहाँ आने के लिए आपका जो भी आईडी पासवर्ड है उससे आपको लॉगिन कर लेना है GST पोर्टल पर, और फिर आना है आपको सर्विस टैब में। सर्विस टैब में आने के बाद आपको रिटर्न सेक्शन में आना है और रिटर्न सेक्शन में आपको एक ऑप्शन मिलेगा opt in for quarterly return. उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप इस जगह पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों मेरी जो फर्म है उसका टर्नओवर फाइनेंशियल ईयर 19-20 में 5 करोड़ से कम रहा था और जनवरी टू मार्च 2021 के लिए मैंने इस फर्म के लिए क्वार्टरली रिटर्न को सिलेक्ट कर लिया है और आगे मैंने कोई भी सेटिंग नहीं की है। अब हम ये देखते हैं जाकर यहाँ पर 2021-22 फाइनेंशियल ईयर इस जगह पर आ रहा है, इसको सर्च करेंगे और देखेंगे कि आगे क्या सेटिंग हुई और वहीं पर हम अपने दोनों सवालों का जवाब भी लेंगे। सर्च पर मैंने कर दिया क्लिक। जैसे ही मैंने सर्च पर क्लिक किया तो देखिए यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 2021-22 है और इसके चारों क्वार्टर इस जगह पर क्वार्टर के कॉलम में शो रहे हैं। Quarter first April to June, quarter two July to September, quarter three October to December और क्वार्टर फोर जनवरी टू मार्च। ये चारों क्वार्टर यहाँ पर आ रहे हैं। फर्स्ट क्वार्टर यहाँ पर हाईलाइटेड हो रहा है और बाकी जो है वो निष्क्रिय हो रहे हैं तीनों सौ।
अब देखिए यहाँ पर मैंने 2021-22 के लिए कोई सेटिंग नहीं की थी, लेकिन 2021-22 का जो फ़र्स्ट क्वार्टर है अप्रैल टू जून, उसके लिए हमको यहाँ पर सेलेक्ट फ्रिक्वेंसी में क्वार्टरली रख दिया गया है। यानी अप्रैल टू जून की रिटर्न जो है वो हम क्वार्टरली फ़ाइल करेंगे। जबकि मैंने सेटिंग क्या की थी, पिछले फाइनेंशियल ईयर के लास्ट क्वार्टर जनवरी टू मार्च 2021 के लिए क्वार्टरली सेलेक्ट किया था, तो यहाँ पर हमको अप्रैल टू जून, यानी इसका जो नेक्स्ट क्वार्टर आएगा अप्रैल टू जून 2021-22 फाइनेंशियल ईयर में आएगा, उसके लिए भी हमको क्वार्टरली सिलेक्ट कर दिया गया। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि आपने 2020-21 फाइनेंशियल ईयर के last quarter January to March quarter के लिए आपने जो भी सिलेक्शन कर लिया है और आप उसी में रहना चाहते हैं, तो फिर आपको कोई भी सेटिंग नहीं करनी है। बाय डिफ़ॉल्ट आपके लिए उसी में माइग्रेट कर दिया जाएगा हर क्वार्टर के लिए। जैसे कि हमारे केस में हुआ है, जनवरी टू मार्च 2021 के क्वार्टर के लिए मैंने क्वार्टरली सिलेक्ट किया था, तो अप्रैल टू जून के लिए भी हमको यहाँ पर क्वार्टरली ही रख दिया गया है और हम क्वार्टरली में ही रहना चाहते हैं। तो इसके बाद क्या होगा, जुलाई टू सितंबर के लिए भी हमको यहाँ पर क्वार्टरली में रख दिया जाएगा और फिर अक्टूबर टू दिसंबर के लिए भी हमको क्वार्टरली में ही रख दिया जाएगा और जनवरी टू मार्च के लिए भी हमको क्वार्टरली में रख दिया जाएगा। यानी हम जिसमें सेटिंग कर चुके हैं एक बार उसी में रहना चाहते हैं, तो फिर हमको बार बार यहाँ पर आकर सेटिंग नहीं करनी है, हम पूरे 2021-22 फाइनेंशियल ईयर में उसी में रहेंगे। ठीक है ना। अब बात करते हैं दूसरे दूसरी कि मान लीजिए यहाँ पर हमने 2020-21 का जो लास्ट क्वार्टर था जनवरी टू मार्च, उसमें मैंने क्या कर लिया था, क्वार्टरली कर लिया था, और अब हम क्या करना चाहते हैं, मंथली में आना चाहते हैं, तो क्या ये हम कर सकते हैं इस क्वार्टर में आकर, है ना। तो इसके लिए दोस्तों आपको इस जगह पर आना होगा, यानी बाय डिफॉल्ट जिसमें आपने जो सिलेक्शन कर लिया था 2020-21 के लास्ट क्वार्टर के लिए हमने क्वार्टरली सिलेक्ट कर लिया था, अपने केस की बात करें, है ना। और यदि हम क्वार्टरली में ही रहना चाहते हैं, आगे की सारी रिटर्न, आगे के चारों क्वार्टर जो है ना 2021-22 के हम क्वार्टरली बेसिस पर ही फाइल करना चाहते हैं, तो हमको दोबारा यहाँ पर आने की जरूरत नहीं है। लेकिन यदि हम मंथली में जाना चाहते हैं अब, तो हमको इस जगह पर आना होगा और हम अप्रैल टू जून क्वार्टर के लिए मंथली रिटर्न फाइल करना चाहते हैं तो मंथली को हम सिलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद सेव बटन यहाँ पर सक्रिय हो जाएगा, इस पर क्लिक कर देंगे तो फिर हमारा अप्रैल टू जून के लिए मंथली यहाँ पर माइग्रेट हो जाएगा। और फिर अप्रैल टू जून 2021-22 फाइनेंशियल ईयर का जो फर्स्ट क्वार्टर आएगा अप्रैल टू जून, उसके लिए हम मंथली रिटर्न फाइल कर पाएँगे, ठीक है ना। और ये हम कब कर पाएँगे, यानी आपने जो पहले सेटिंग कर रखी है उसको बदलना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर आना होगा और यहाँ पर आपको डेट भी मिल जाएगी कि ये आप कब तक कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ कि क्वार्टरली रिटर्न में हम थे 2020-21 के लास्ट क्वार्टर के लिए, तो 2021-22 फाइनेंशियल ईयर के फर्स्ट क्वार्टर के लिए भी हमको उसी में रख दिया गया है, है ना। और यदि हम इसको परिवर्तित नहीं करेंगे तो यही हमारा आगे बढ़ता जाएगा, लेकिन हम इसको परिवर्तित करना चाहते हैं तो हम इस जगह पर आएँगे और यहाँ पर क्वार्टरली की जगह हम मंथली कर सकते हैं। और ये हम कब तक कर पाएँगे, तो अप्रैल टू जून क्वार्टर के लिए यदि हमको सेटिंग करनी है, क्वार्टरली से मंथली में जाना है, तो हमको ये काम करना होगा एक फरवरी 2021 से 30 अप्रैल 2021 सिलेक्शन अवेलेबल फ्रॉम में आपको डेट मिल जाएगी।
तो इस डेट तक हम आएँगे और इसको परिवर्तित कर लेंगे। और इसके बाद हम मंथली में आ गए और अगर हम फिर आगे के तीनों क्वार्टर जो हैं उनमें मंथली में ही रहना चाहते तो फिर हमको यहाँ पर कोई भी सेटिंग नहीं करनी होगी। एक बार हमने जो सेटिंग कर दी उसी में रहना चाहते हैं तो फिर हमको आगे नहीं करनी है। और फिर मान के चलिए यहाँ पर हमने मंथली कर दिया, एक फरवरी 2021 से 30 अप्रैल 2021 के बीच में आकर हमने इसके कर दिया मंथली। और मंथली करने के बाद हमको लगा ये भाई हमने गलती कर ली, हमको तो क्वार्टरली में ही रहना चाहिए था। तो फिर हम क्या कर सकते हैं, जुलाई टू सितंबर क्वार्टर के लिए यहाँ पर आएँगे और जुलाई टू सितंबर क्वार्टर के लिए हम 1 मई 2021 से 31 जुलाई 2021 के बीच में आकर यहाँ पर हम सिलेक्शन कर लेंगे क्वार्टरली का। तो फिर जून जुलाई टू सितंबर जो हमारा क्वार्टर है उसके लिए दोस्तों हम इसको फिर क्वार्टरली फिर से भर पाएँगे। तो यहाँ पर आपको एक बात समझ में आ गई होगी कि एक बार आपने जो भी सेटिंग यहाँ पर कर दी और उसी सेटिंग में रहना चाहते हैं, चाहे मंथली करें चाहे क्वार्टरली, उसी में रहना चाहते हैं, आगे के क्वार्टर में आप उसी रिटर्न में जाना चाहते हैं तो फिर आपको इस जगह पर नहीं आना है। और जब आपको ये लगता है कि अब आपको बदलना है तो आपको जिस क्वार्टर के लिए चेंज करना है आपको यहाँ GST पोर्टल पर आना है और उस क्वार्टर में आकर आपको वो सेटिंग कर लेनी है और डेट यहाँ पर दी गई है। अभी यहाँ पर तीन क्वार्टर है, ये निष्क्रिय है क्योंकि फर्स्ट क्वार्टर के लिए यहाँ पर सक्रियता है, तो आप फर्स्ट क्वार्टर में सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद इस क्वार्टर को करने के बाद यहाँ पर 1 मई 2021 से 31 जुलाई 2021 के बीच में ये भी सक्रिय हो जाएगा, तो यहाँ पर जुलाई टू सितंबर के लिए आप अपने उसको चेंज कर सकते हैं, जिसमें भी आप रहना चाहते हैं सेलेक्ट फ्रिक्वेंसी में चेंजिंग कर सकते हैं। तो आपको बात क्लियर होगी होगी, जिसमें आप हैं उसी में रहना चाहते हैं तो कोई सेटिंग नहीं करना। इसके अलावा जिसमें आप हैं और दूसरे में जाना चाहते हैं, क्वार्टरली से मंथली या मंथली से क्वार्टरली में जाना चाहते हैं, तो जिस क्वार्टर के लिए जाना चाहते हैं आप यहाँ पर आएँ और जिस क्वार्टर के लिए जाना चाहते हैं उस क्वार्टर के सामने यहाँ पर डेट भी लिखी हुई है, उस डेट तक आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो ये दोनों बातें आपको पता चल गई। इसके अलावा एक बात और है दोस्तों कि यहाँ पर पिछला फाइनेंशियल ईयर ही नहीं देखा जाएगा, ये वाला फाइनेंशियल ईयर भी देखा जाएगा, ठीक है ना। अब जैसे मान लीजिए 2021-22 के लिए हम ये करने जा रहे हैं, तो जिनका भी टर्नओवर 2020-21 फाइनेंशियल ईयर में 5 करोड़ से कम रहा होगा उनको यहाँ पर किसी ना किसी माइग्रेट कर दिया जाएगा, ठीक है ना। लेकिन बात करते हैं इस फाइनेंशियल ईयर की भी, यानी 2021-20 में हम किस आधार पर आए, पिछले फाइनेंशियल ईयर के टर्नओवर के आधार पर। लेकिन यहाँ पर 2021-22 में हमने क्वार्टरली रिटर्न सेलेक्ट कर ली किसी भी क्वार्टर में, और मान लीजिए अप्रैल टू जून क्वार्टर में हमने क्वार्टरली रिटर्न में गए, जुलाई टू सितंबर क्वार्टर में भी हम क्वार्टरली रिटर्न में गए क्योंकि पिछले फाइनेंशियल ईयर के आधार पर हमको सिलेक्शन किया गया था। लेकिन इन दोनों क्वार्टर में ही हमारा टर्नओवर 5 करोड़ से एक्सीड हो जाता है, 5 करोड़ से ज्यादा हो जाता है, तो अगले क्वार्टर के लिए यानी अक्टूबर टू दिसंबर क्वार्टर के लिए बाय डिफॉल्ट हमको यहाँ पर मंथली कर दिया जाएगा, क्योंकि ये जो स्कीम है क्वार्टरली रिटर्न फाइल करने की जो फैसिलिटी है वो सिर्फ और सिर्फ उनको है जिनका टर्नओवर पिछले फाइनेंशियल ईयर में 5 करोड़ से कम रहा हो और इस फाइनेंशियल ईयर में भी उनका टर्नओवर 5 करोड़ से ज्यादा ना हो, है ना। तो आपको समझ में आ गया होगा, यानी दो क्वार्टर भरने के बाद या मान लीजिए तीन क्वार्टर की रिटर्न भरने के बाद हमारा टर्नओवर 5 करोड़ से ऊपर चला जाता है, तो तीन क्वार्टर के बाद जो चौथा क्वार्टर है उसमें हमको बाय डिफॉल्ट यहाँ पर मंथली कर दिया जाएगा और आगे फिर हमको मंथली रिटर्न ही फाइल करनी होगी, है ना। और इस क्वार्टर में हमारा 5 करोड़ तीन क्वार्टर में भी तीन क्वार्टर में ही चला गया 5 करोड़ से ज्यादा, तो इसके आगे वाला जो फाइनेंशियल ईयर आएगा उसमें भी बाय डिफॉल्ट हमको मंथली में ही कर दिया जाएगा।
तो मैं समझता हूँ कि मैंने जो भी आपको बताया वो आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।